मेरा नाम चवंग नौफिल है मैंने आज तक 15 आर्टिफिशल ग्लेशियर्स बनाए और लोग मुझे आइसमिन अफ इंडिया कहते हैं लदाखी में एक काववत है बूप ना सास्तिन मतलब अगर इंसान गीर जाए तो मिटी का साहरा लेना पड़ता है लदाख तूरिजम के लिए एक बहुत ही अच्छा डेस्टिनेशन है लेकिन अगरिकल्चर ही एक ऐसा चीज है जिस पर हम सरवाईव कर सकते हैं लेकिन यहां का आसली मसला जो है न वो पानी का है मैं बच्च्पन में एक ऐसे जमाने से गुजरा जब यहां पानी की कोई दिक्कत नहीं थी मेरे सामने जो नदी है उसमें इतना पानी आ जाता था हमारा मावप लोग कहते थे के सार बज़े के बाद उदर बिल्कुल वहां नहीं जाना अभी तो यह बिल्कुल सूग गिया है और साथ-साथ ही यहां ग्लोबल वार्मिंग की वज़स से ग्लीशेर जो सब खतम हो गिया है पीक में थोड़ा सा वाइट स्पॉट दिखाई देता है सद्यों में इतना पानी वेस्ट हो जाता है मैं यही सोचता हूँ कि इस पानी को कैसे कौन जरू करे इंसान दिन रात सोचता है तो कुछ न कुछ आईडिया आई जाता है एक दिन मैंने देखा मेरे गर के सामने जो पानी का नल है उससे दीरे-दीरे पानी गिर रहा है और वो जो पानी एक जगे इकटा होकर कुछ टाइम में जम गया और एक आईस का पूल सा बन जाता है बिल्कुल एक ग्लेशिय की तरह तो मैंने नलक के पानी से इंस्पिरेशन लेकर सोचा कि इसी तरह पहाड से जो मेंस्टीम आता है उसके फ्लो को स्लो कर दूँ और उसे एक जगा पर स्टोर कर दूँ तो वो एक ग्लेशिय जैसा बन सकता है इस तरह मैंने इस पानी को डाइवर्ट करके छोटे-छोटे डैम में जमा किया जिससे वो फ्रीजों के आईस बन गया समर में ये पानी पिगल के एग्रिकल्चर में काम आ जाता है तो ये आइडिया लेके मैंने 15 आटिफिशल ग्लेशियस बनाए स्टार्टिंग में तो कई-कई लोगों को यकीन ही नहीं आया वो हसने लगे बोले ये पगल क्या बातें कर रहे किसी के दिमाग में ही नहीं था कि एक किसान का लड़का भी तो ऐसा काम कहेगा एक किसम का तो हमने नेचर को थोड़ा चेलिंज ऐसे दे दिया है जीतना भी यंगर जेनरेशन हैं उनको पानी का वैल्यू जानना चाहिए एक करके छोड़ना नहीं है चाहे लोग साथ दे ना दे अपना तरफ से कोशिश करना है अभी मैं 80 एर्स का हूँ मैंने जो कुछ किया है थोड़ा कुछ लोगों के काम में आगी है जो अपने मजबूत एरादों से कुछ बढ़ा कर जाते है हर रोज हमें गर्व का एहसास कराते है वही लोग इन्विंसिबिल इंडियन्स कहलाते है INS विकरांद के फॉलाच से बनावी ऐसे लोगों को सल्यूट करता है और आप से अपील करता है कि इनकी कहानियों को शेर करें आपके आसपास भी ऐसे इन्विंसिबिल इंडियन्स हों तो हमें बताएं हम उनकी कहानियां देश के कोने कोने तक पहुचाएंगे और आपके आसपास से नहीं करता है